नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Gola education point पर। तो साथियों, आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आरआरबी के अंतर्गत जो लोको pilot के जो form हैं, असिस्टेंट लोको pilot, उसके जो form है आज से भरना प्रारंभ हो गए हैं। किस तरीके से कैसे आप लोग इसका जो form होगा वो भरेंगे। इसकी जो है अठारह से तीस वर्ष मांगी गई है और टोटल जो वैकेंसीज हैं वो पाँच हज़ार छः सौ छियानवे vacancy हैं। जिन लोगों ने हाई स्कूल कर लिया है और आईटीआई कर ली है रिलेटेड ट्रेड से, वो लोग इसका जो form है वो डाल सकते हैं। तो form किस तरीके से कैसे आप लोग भरेंगे वो सारा तरीका मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा। बाकी आप लोग इसकी जानकारी के लिए ऑफिशियल इसका जो नोटिफिकेशन है वो रीड कर सकते हैं। अब आप लोगों को form भरने के लिए इसकी ऑफिशियल साइट पर आपको आना होगा। साइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलने के बाद आप लोगों को पहली बार form भर रहे हैं तो आपको अकाउंट जो होगा वो क्रिएट करना होगा। अकाउंट क्रिएट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, इस तरह का इंटरफेस आएगा। डिक्लेरेशन पर टिक कर देंगे, एक्सेप्ट पर टिक करेंगे, आप लिखेंगे क्रिएट एन अकाउंट। यहाँ पर इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने यहाँ पर आ रहा है। तो यहाँ पर ये सारे स्टेप्स दिखाई दे रहे हैं। मैं आपको थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। Are you currently divided by any RRB RRC, तो अगर आप लोग डिवाइडेड हैं तो यस कर देंगे, नहीं तो नो कर देंगे। Have you undergone LASIK surgery, आप लोग इस पर भी नो कर देंगे। Are you a person with benchmark disability PWD, अगर आप लोग इसके पात्र हैं तो यस कर देंगे, नहीं तो नो कर देंगे। कंट्री ऑफ नेशनलिटी, आपका जो कंट्री है वो चूज कर लेंगे। चूज करने आप लोगों को अपना नाम डालना होगा। रीइंटर में आपको फिर अपना नाम डालना होगा। Have you change your name, आप अपना नाम बदलना चाहते हैं तो बदलना चाहते हैं यस कर लेंगे, नहीं तो नो कर लेंगे। डेट ऑफ बर्थ डाल लेंगे। रीटाइप डेट ऑफ बर्थ में फिर से आप डेट ऑफ बर्थ डाल देंगे। यहाँ जेंडर चूज कर लेंगे। रीसेलेक्ट जेंडर में जेंडर चूज कर लेंगे आप फिर से। उसका पिताजी का नाम डालेंगे। रीटाइप फादर्स नेम में पिताजी का नाम डाल देंगे। मदर्स नेम में माताजी का नाम डाल देंगे। रीटाइप मदर्स नेम में माताजी का नाम डाल देंगे। अब यहाँ पर सबसे मेन जो चीज है आधार वेरिफिकेशन। आप लोग आधार के साथ वेरिफिकेशन करना चाह रहे हैं तो आप सारी डिटेल जो है वो आधार के माध्यम से भरेंगे। अगर नहीं भी भरेंगे तब कि आपको आपका आधार का ऑथेंटिकेशन जो होगा वो हो जाएगा। आधार नंबर डालना होगा, वेरीफाइंग यूजिंग आधार ऑप्शन दिखाई दे रहा है उस पर क्लिक करना होगा। नीचे कॉन्टैक्ट डिटेल में ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर डालना होगा और credit mobile OTP, credit Gmail OTP करनी होगी, ओटीपी डालनी होगी। क्रेडिट योर पासवर्ड, आप लोगों को अपने जो लॉगिन का पासवर्ड होगा वो यहाँ पर बनाना होगा। कंफर्म पासवर्ड आपको वही बन, वही रखना होगा। कैप्चर डालना होगा। Preview and create an account वाले ऑप्शन पर आप लोगों को क्लिक करना होगा। तो यहाँ सारी डिटेल मैं दिखा रहा हूँ। वेरीफाई आधार वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ आप लोग देखेंगे आपकी आधार की जो डिटेल है वो अगर आधार के अनुसार है भरी हुई तो आप इस पर टिक कर देंगे, और आधार के अनुसार नहीं है तो यहाँ पर जो डिटेल होगी वो सारी भर देंगे।
भरने के बाद यहाँ पर देखेंगे, जैसे ही टिक करेंगे इस तरह से इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर डिक्लेरेशन टिक कर देंगे, वेरीफाई कर देंगे। तो मैंने आपको बताया जो सारी डिटेल है वो आधार कार्ड के अनुसार ही होनी चाहिए। आधार वेरीफाइड हो चुका है, ये और Aadhaar card Aadhaar verified successfully इस तरह का हो जाएगा। मोबाइल जीमेल हो जाएगा, कैप्चा हो जाएगा, सब कुछ कर देंगे, प्रीव्यू कर देंगे। इस तरह का इंटरफेस आपके लिए सामने आएगा। जब क्रिएटेड अकाउंट पर क्लिक करेंगे, सारी डिटेल आप चेक कर लेंगे। अगर सारी डिटेल सही है तो डिक्लेरेशन पर टिक कर देंगे, क्रिएट एन अकाउंट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। प्रोसीड वाला जो ऑप्शन यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है, इस वाले ऑप्शन पर आप लोग क्लिक कर देंगे। जैसे ही प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आप लोग देखेंगे आपके सामने इस इंटरफेस आएगा, यूजर क्रेडिट सक्सेसफुली। अब आप लोगों का जो रजिस्ट्रेशन है वो हो चुका है। RRB लोको pilot का जो form आप भरना चाहते हैं, असिस्टेंट लोको pilot वाला, उसका जो रजिस्ट्रेशन है वो हो चुका है। अब आप लोग को form भरने के लिए लॉगिन करना होगा। यहाँ पर मोबाइल नंबर या जीमेल आईडी डाल देंगे, पासवर्ड डाल देंगे, कैप्चा डाल देंगे, लॉगिन कर देंगे। लॉगिन करेंगे, इस तरह का इंटरफेस आएगा। नीचे आएंगे तो online एप्लीकेशन वाला जो ये ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा। इस वाले ऑप्शन पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप लोग देखेंगे इस तरह का इंटरफेस आएगा। आप देख सकते हैं इंड डेट, इंड डेट जो है वो बी उन्नीस दो दो हजार चौबीस है, स्टार्टिंग डेट जो है वो बीस एक दो हजार चौबीस है। अब यहाँ पर लिखाई दे रहा है select the RRB for which you wish to apply, मतलब कहाँ के लिए आप जो है वो apply करना चाहते हैं, वो यहाँ जो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं इन ऑप्शन में से आप लोग चूज कर लेंगे। तो आप लोग सबसे पहले form भरने से पहले आप लोग इसका नोटिफिकेशन देख लें कि आपके लिए कहाँ पर आपके लिए जो पोस्ट है वो सुटेबल है, तो उसी के अनुसार आप लोग यहाँ चूज कर लेंगे। मैं यहाँ पर बिलासपुर का भर के दिखा रहा हूँ, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे मैंने बिलासपुर भरा तो यहाँ पर दो पोस्ट दिखाई दे रहे हैं, असिस्टेंट लोको pilot और असिस्टेंट लोको pilot सीआर और एससीआर। तो जिसके लिए चाहते हैं उस पर टिक कर देंगे, डिक्लेरेशन पर टिक करेंगे, नेक्स्ट कर देंगे, नेक्स्ट करेंगे, इस तरह का इंटरफेस आएगा। Account is verified with Aadhaar. नीचे आएंगे आप देखेंगे नेशनलिटी दिखाई दे रही है, डेट ऑफ बर्थ दिखाई दे रही है, एज दिखाई दे रही है, नाम दिखाई दे रहा है, पिताजी का नाम दिखाई दे रहा है, माताजी का नाम दिखाई दे रहा है, जेंडर दिखाई दे रहा है, जीमेल आईडी दिखाई दे रही है, मोबाइल नंबर दिखाई दे रहा है। अब नीचे आएंगे तो आपको दिखाई देगा मैरिटल स्टेटस, आप शादीशुदा हैं या अनमैरिड हैं, जो भी हैं वो चूज कर लेंगे। रिलीजन आपका धर्म कौन सा है वो चूज कर लेंगे। Choice of language of examination, मतलब आप जो एग्जाम है वो किस भाषा में देना चाहते हैं वो चूज कर लेंगे। Permanent visible mark of identification one, permanent visible identification mark two, आप लोगों को अपने जो शरीर पर पहचान चिन्ह होंगे वो दोनों यहाँ लिखने होंगे। कम्युनिटी आपकी कौन सी है वो चूज करनी होगी। अगर ओबीसी से आते हैं तो ओबीसी कर देंगे, एससी से आते हैं तो एससी। तो ओबीसी से करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा। Do you have come under OBC non creamy layer, तो यस कर देंगे। यहाँ पर सर्टिफिकेट नंबर डालना होगा और इश्यूइंग अथॉरिटी, आपका जो सर्टिफिकेट है वो जाति प्रमाण पत्र है किसने जारी किया था वो डालना होगा। इश्यूइंग स्टेट आपका किस प्रदेश से बना है, मतलब आपका किस प्रदेश का बना हुआ है वो डाल देंगे।
डेट ऑफ इशू, आपका जो प्रमाण पत्र है, जाति प्रमाण पत्र, वो किस डेट का बना है वो यहाँ पर आप लोग चूज कर लेंगे। चूज करने ना नीचे आएंगे पोस्टल एड्रेस। सबसे पहले आप लोगों को अपना स्टेट चूज करना होगा, जिला चूज करना होगा और पूरा पता यहाँ लिखना होगा, गांव मोहल्ले का नाम लिखना होगा, पिन कोड डालना होगा और परमानेंट एड्रेस और प्रेजेंट एड्रेस दोनों अगर सेम है तो इस पर टिक कर देंगे, नहीं है तो डिटेल भर देंगे और सेव वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद नेक्स्ट वाला जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है उस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। जब नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर आप लोग क्लिक करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर एक्स सर्विसमैन की डिटेल भरनी होगी। अगर आप एक्स सर्विसमैन है तो यस कर देंगे, नहीं तो नो कर देंगे। नीचे आएंगे are you an EBC certificate holder, अगर आप ईबीसी सर्टिफिकेट होल्डर हैं तो यस कर देंगे, नहीं तो नो कर देंगे। Are you an employee of Indian railway, अगर आप इंडियन railway के कर्मचारी हैं तो यस कर देंगे, नहीं तो नो कर देंगे। Detail of course current employee detail, यहाँ पर कम करंट एम्प्लॉय डिटेल में आप देखेंगे अगर आप किसी के पास हो तो यस कर देंगे, वो उसकी डिटेल भर देंगे, नहीं तो नॉट एप्लीकेबल ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। Detail of course completed act apprentice, अगर आपके पास अप्रेंटिस का कोर्स का सर्टिफिकेट है, ठीक है, तो यस कर देंगे और सारी डिटेल जो होगी उसके अनुसार भर देंगे। और अगर आपके पास जो है एक्ट अप्रेंटिस का सर्टिफिकेट नहीं है तो आप लोग उस पर सिंपली नो कर सकते हैं। अगर सर्टिफिकेट की है तो उस पर यस करके डिटेल इस तरीके से आप लोग भर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर नो कर दे रहा हूँ, यस करेंगे तो सारी डिटेल आपको भरनी होगी, अगर आपके पास है तो भर सकते हैं। आप लोग को जो बैंक की डिटेल होगी भरनी होगी, आपको बैंक खाते पर नाम क्या है वो भरना होगा, अकाउंट नंबर भरना होगा, कंफर्म अकाउंट नंबर भरना होगा, आईएफएससी कोड भरना होगा। आईएफएससी कोड ये सारी डिटेल जब भरेंगे तो आप लोग देखेंगे आपके सामने जो इंटरफेस होगा वो इस तरीके का आएगा। तो आप लोग सेव पर क्लिक करेंगे। सेव पर क्लिक करने के बाद नेक्स्ट वाला जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है उस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप लोग देखेंगे आपके सामने जो इंटरफेस होगा नेक्स्ट स्टेप का वो इस तरीके से खुलकर आएगा। अब यहाँ देखेंगे आपके सामने यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करेंगे, अब आपके सामने दिखाई दे रहा है यहाँ पर आपको अपनी जो क्वालिफिकेशन होगी वो आपको भरनी होगी। सबसे पहले आपको हाई स्कूल की जो डिटेल होगी वो भरनी होगी। आपने हाई स्कूल किस स्टेट से पास किया था, डिस्ट्रिक्ट क्या था, बोर्ड कौन सा था, किस पासिंग डालनी होगी, date of passing, roll number डालना होगा। रोल नंबर ऐड वाला जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है उस पर ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद उसका आप लोग आईटीआई की जो डिटेल है वो डाल सकते हैं, या फिर जो भी आप लोगों ने क्वालिफिकेशन एक्स्ट्रा की है हाई स्कूल के अलावा वो आप लोग डाल देंगे। तो मैं यहाँ पर आपको ऐड कर दे रहा हूँ। यहाँ पर मैंने हाई स्कूल की जो डिटेल है वो ऐड कर दी है, इस तरीके से ऐड कर देंगे। अब देखेंगे यहाँ पर आपने आईटीआई की है, एनएससी की है, तो डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग किया है, डिग्री इन इंजीनियरिंग की है, जो भी आपने किया है वो आप लोग यहाँ डिटेल भर सकते हैं। मैं आईटीआई का दिखा रहा हूँ तो यहाँ ट्रेड चूज कर लेंगे, किस राज्य से की थी वो राज्य चूज कर लेंगे, जिला चूज कर लेंगे, नेम ऑफ इंस्टीट्यूट डाल देंगे, डेट ऑफ पासिंग डाल देंगे, सर्टिफिकेट इशू बाई किसके द्वारा इशू किया गया था, सर्टिफिकेट टाइप, आपका सर्टिफिकेट जो टाइप था वो क्या था वो यहाँ से चूज कर लेंगे। ऐड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। ऐड वाले ऑप्शन पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप लोग नीचे आएंगे, नेक्स्ट का जो ऑप्शन आपके सामने यहाँ पर दिखाई दे रहा है।
ये देखिए हाई स्कूल की डिटेल, आईटीआई डिटेल हो चुकी है। नेक्स्ट का ऑप्शन यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अगर अदर कोई क्वालिफिकेशन है वो तो ऐड कर सकते हैं, नहीं तो नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, इस तरह का इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर आप लोगों को अपने जो फोटो होगा और सिग्नेचर जो होंगे वो अपलोड करने होंगे। फोटो का साइज यहाँ दिखाया गया है, व्यू सैंपल फोटो, आप वहां से अपना सैंपल फोटो देख सकते हैं कि किस तरीके का फोटो जो होगा वो आप लोग को अपलोड करना होगा। फोटो के डायमेंशन दिया गया है और फोटो का साइज भी दिया गया है, तो फोटो और सिग्नेचर जो होंगे वो अपलोड कर देंगे। फोटो इस तरीके से आप लोग इसको रिसाइज भी कर सकते हैं, इसे क्रॉप कर सकते हैं। तो अगर फोटो आपका सही है तो यहाँ पर सही का जो निशान दिखाई उस पर टिक कर देंगे। फोटो इस तरीके से आपका सामने आ जाएगा। फोटो आने का नीचे आप आएंगे, आप लोगों को अपने जो सिग्नेचर होंगे वो अपलोड करने होंगे। सिग्नेचर अपलोड करने के नीचे आएंगे, नेक्स्ट का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है उस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, इस तरह का इंटरफेस आएगा। Click here to change RBI zone. अगर आप अभी भी जोन चेंज करना चाहते हैं तो जोन चेंज कर लेंगे। जोन चेंज करने नहीं करना चाहते हैं तो I have excited and checked my order Process पर टिक कर देंगे। यहाँ पर डिक्लेरेशन में टिक कर देंगे, यहाँ पर प्लेस भर देंगे। और प्लेस भरने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, ऊपर एक स्टेप जो है वो रह गया है, वो स्टेप मैं बताना भूल गया। ऊपर देखिए ये है select exam trade for part B for CBT second. तो यहाँ पर जो ट्रेड होगी वो चूज करनी होगी, तो प्रीव्यू करना होगा। प्रीव्यू करेंगे, इस तरह का इंटरफेस आएगा आपके सामने, ये सारे इंटरफेस दिखाई देगा। सारी डिटेल सही है तो टिक कर देंगे और सबमिट वाला जो ऑप्शन है उस पर ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। तो जैसे ही ये सारी डिटेल देखने हैं, सब डिटेल पर टिक करें, सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से फिर सबमिट कर देंगे। सबमिट करेंगे, इस तरह का इंटरफेस आएगा। अब आप लोगों को जो फीस है वो पे करनी होगी। तो फीस पे करने के लिए पे नाउ वाला जो ऑप्शन आप लोगों के सामने यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है उस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। व्यू एंड मॉडिफाई एप्लीकेशन को जाकर अभी भी आप लोग अपने एप्लीकेशन में सुधार करना चाहते हैं तो सुधार कर लेंगे। अगर आपका form सही है तो पे नाउ पर क्लिक करेंगे। पे नाउ पर क्लिक करने के बाद आप लोग अपनी जो फीस है वो पे कर देंगे। फीस पे करने के बाद आप लोग इसका जो फाइनल प्रिंट है वो ले लेंगे। लेकिन आप जब तक फीस इसकी जो है वो पे नहीं करेंगे तब तक आपको लोग का ये जो form होगा वो कंप्लीट नहीं माना जाएगा। तो आप लोग जो इसकी फीस है वो सिंपली सही तरीके से जो भी ऑप्शन यहाँ दिखाई दे रहे हैं उस तरीके से आप लोग फीस पे कर सकते हैं। तो मैंने आप लोगों को इस वीडियो में बता दिया कि आरआरबी के अंतर्गत जो लो, असिस्टेंट लोको pilot की जो भर्ती निकली है, जिसके form आज से ही भरना प्रारंभ हो गए हैं और लास्ट डेट मैंने आपको बता दी उन्नीस दो दो हज़ार चौबीस है। किस तरीके से कैसे भरेंगे सारा तरीका मैंने आप लोगों को इस वीडियो में बता दिया है। बाकी अगर form भरने में आपको कहीं कोई दिक्कत आ रही है, कोई समस्या आ रही है तो आप लोग मुझसे कमेंट्स में जानकारी को प्राप्त कर सकते हैं। और आप लोग अगर चैनल पर नए हैं, आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो साथियों आज की वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में आपको मिलूंगा एक नई online form संबंधी जानकारी के साथ। तब तक वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।